तीवी पत्रकार अर्नब गूस्वामी इन दिनों काफी चर्चा में बने हुए हैं। अर्नब गूस्वामी इस हमले में बाल बाल बच गए हैं। अर्नब गूस्वामी ने अपनी वीडियो में ये भी कहा है कि दोनों पकड़े गए यूवक यूथ कॉंग्रेस के हैं और उन्हें कॉंग्रेसियों ने मेरी कार पर और मुझ पर हमला करने के लिए भेजा था। वीडियो में आगे अर्नब गूस्वामी ने ये भी कहा है कि को तोड़ने की कोशिश की और उसको बहुत मार रहे थे गाड़ी को और एक गाली दे रहे थे और एक मार रहे थे दोनों मारना शुरू किया कि शीशा तूटे क्योंकि मैं मेरे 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 खिर्की जो थी बंद थी इसलिए वो तोड़ नहीं पाए और उसके बाद जब मैंने एक्सलेटर पे अपना अपने पाओं को रखा और थोड़ा और आगे मूप करने की कोशिश की ताकि उनको अवाइड करते हुए मैं आग शुरू कर दिया तो मुझे पता नहीं था कि क्या है ये तिजाब है कि क्या है कि इंक है तो मैंने सिर्फ अपने गारी के पेडल पर अब एक्सलेटर पर सोर से दबा के मैंने लिफ्ट से टर्न करके मैं आगे निकला जब मैं आगे निकला और मैं ये फिर से बता दूँ कि म मैं आगे बाईक को छोड़ के मैं जब आगे निकला तो मैंने पीछे देखा कि मेरे जो security थे उन्हों पे आये तो मैंने पूछा कि आपको क्या पता चला और वो कौन थे उसके पहने मेरे खुद के जो security guard है वो भी आये और उन्होंने बोला कि नहीं उनको पकड़ा है और वो Congress के है और फिर जब वो security इसके workers को police station ले गए और मैं आज खुल कर आप सब को पता है कि मैंने सोनिया गांधी पर सीधे और तीखे सवाल लखे हुए तो मैं आज खुल कर खुल कर आज मैं सोनिया गांधी को कहना चाहता हूँ कि आप और आपकी सारी परिवार सबसे कायर है दरपोख है जो आपको लगा कि मुझ पे और मुझ पे और मेरे वाइफ पर आप अटेक कर सकते हैं मुंबाई के बीच सड़क में तो करिया आप अटेक आप जितना करना चाहिए आप करिया आप अपने गुंडों के फॉच को लाइए मैंने तो आज टीवी पे बोल दिया है कि मैं आपसे नहीं डरता मैं तो और सवाल पूछूँगा आप पर आपके घोटाले पर पूछूँगा मैं और आपने जो किया है जो आप चुपी साधी हुई आपने पालघर के केस पे जहां पे संतों को मारा गया उस पर भी मैं सवाल उठाओंगा आप कुछ भी करे और मैं सारे दर्शकों को और एक बात बता दूँ कि आपको सब को पता है कि पांच राज्यों में आज मेरे खिलाफ इन्हों ने पता आओ मेरे गिरफतारी करो और अगर मैं जब ऑफिस से घर आता हूं घर से आपस आता हूं आप अपने गुंडों को भेज के मेरे पर अटैक करवाना चाहता है करिए मगर एक बात याद रखिए कि भारत के लोग हमारे साथ हैं हमारे साथ हैं मैंने आज बोला अपने अपने गुंडों को भेज के मेरे पर अटैक करवाना चाहता है करिए मगर एक बात याद रखिए कि भारत के लोग हमारे साथ हैं हमारे साथ हैं और कर लीजिए आप किसी का कुछ नहीं बिगार सकती हैं आपसे कोई नहीं डरता है और सवाल और पुछेंगे लोग आपसे आज आपने मेरे पर अटैक की है ठीक है आप विफल हो गई करेंगे ट्राइ फिर से और मैं फिर से कहना चाहता हूँ अगर मेरे पे कोई अटैक हो उसके लिए सिर्फ एक व्यक्ति और एक परिवार जिम्मेदार है वो है वाडरा परिवार और सोनिया गांधी उनको पता है कि पिछले दस सालों से मैंने सवाल उठाए और वो मेरे आवास को दबा नहीं पाए तो करिया आपकी सरकार है आपके गुंडे है आपकी फौज है करिये मुझ पर अटैक मगर फिर भी कहूंगा सोनिया गांधी थोड़ा सोच लीजिया भारत के लोग आपके खिलाफ है डड़ेगा और ना कैर करेगा यह हजारो बार मुझ पर अटैक कर ले देश की जनता हमारे साथ है तन्यवाद